ओम शांति। पिछले अंक में हम सुन रहे थे बड़ी दीदी अर्थात दीदी मनमोहिनी जी के बम्बई में अपने लौकिक संबंधियों के यहाँ जाने का अनुभव। अब वहीं से आगे बढ़ते हैं। तो वो अपने सगे संबंधियों को कहती कि यह दुनिया तो अब क्रूर खंड अर्थात मायावी बन गया है। तभी तो ज्ञान प्राप्त होने पर कवि ने लिखा है, धर्म भूमि यह कूर खंड हो गई, बन गए पूज्य आज पुजारी। निर्विकारिता स्वप्न बन गई और सभी बन गए भिखारी। भोग भोग की बात रह गई, डसे हुए है सबको माया। एक मूर्छना में सब व्याकुल, बैठे मान स्वयं को काया। कोई कहता सभी ईश हैं, कोई कहता भगवान नहीं है। जितने मुँह उतनी ही बातें, कोई सत्य प्रमाण नहीं है। तो हम जो कि शिव बाबा द्वारा दिव्य दृष्टि प्राप्त करके स्वर्ग के दृश्य देखती हैं, वे इस माया नगरी बम्बई को देखकर क्या करेंगी? इस पृथ्वी पर रहने वाले लोग सतयुग में पूज्य देवता थे, परंतु अब तो वे पुजारी और विकारी हो चुके हैं। इस प्रकार की बातें कहकर हम उन्हें टाल देती। हमारे संबंधियों ने अनेक बार हमें कई प्रकार के भोजन तथा वैभवों की भी भेंट दी थी, परंतु हम तो सदैव अपने हाथों से दो सादा रोटी बनाकर सादा सब्जी के साथ खाती थी और मन में ईश्वर के गुण गाती थी। अतः उन लोगों को विचार आया कि ब्रह्मवत्स अब अपने जीवन को बहुत ऊंचा बना चुके हैं। ना तो इन्हें घूमने फिरने का शौक है और ना खाने पीने का चस्का है। इनके जीवन में त्याग की उच्च भावना है। एक ओर वे बम्बई के फैशन और वहाँ के लोगों के राजसी रहन सहन तथा भोग में जीवन को देखते और दूसरी ओर वे हमारे सफ़ेद एवं सादा वस्त्र तथा बहुत ही सादा खान पान को देखते थे तो वे ब्रह्मावत्सों के त्याग से प्रभावित होते। अतः वे हमें वापस कराची जाने न देते, परंतु हम तो वापस जाना ही चाहते थे, जाना ही था वापस। हम जितना समय वहाँ रहीं उतना समय उन्हें मधुर ईश्वरीय ज्ञान तो सुनाती ही रहीं और उन्हें परमपिता परमात्मा की स्मृति में भी बिठाती रहीं। अन्य जो लोग भी हमसे मिलने आते उन सभी को हम यह संदेश देती थीं, शिव बाबा को अब याद करो, तुम्हें मुक्ति धाम में जाना है। अपने पुरुषार्थ के बल पर सतयुग में तुमको आना है। यह संगम का स्वर्णिम युग है, शिव बाबा फिर से आया है। ब्रह्मा मुख से शिव बाबा ने वही गीता ज्ञान सुनाया है। सृष्टि का अंत अब आया है, विकराल विनाश खड़ा आगे। है समय आखिरी अब सबका, शिव बाबा ने बतलाया है। पांडव शिव शक्ति सेना की रणभेरी अब फिर बजती है। शिव बाबा के नेतृत्व में फिर माया को मार भगाना है। शिव बाबा को अब याद करो, तुम्हें मुक्ति धाम में जाना है। कुछ समय के बाद हमारे लौकिक संबंधियों ने सारे यज्ञ के स्थानांतरण के लिए बाबा को एक निमंत्रण पत्र लिखकर भेजा। बाबा ने उन्हें कहा कि निमंत्रण उसी का स्वीकार हो सकता है जिसे ज्ञान सुनने की तथा ईश्वरीय नियमों का पालन करने की लगन हो। ऐसा उत्तर मिलने पर उन्होंने हमारी एक अन्य दैवी बहन, जिसका नाम ब्रह्मा कुमारी लीलावती है और जिनका उनके साथ लौकिक संबंध भी है, उनकी ओर से यज्ञ में निमंत्रण भेजा और हमें कहा कि सभी यज्ञ वत्सों के आवास निवास के लिए भारत में कोई अनुकूल भवन ढूंढा जाए। मैंने तथा ब्रह्मा कुमारी लीलावती जी ने पूना, बम्बई, अहमदाबाद आदि में कई भवन देखे, परंतु हमें ढाई तीन सौ यज्ञ वत्सों के इकट्ठा रहने के लिए उन तीनों नगरों में ऐसा कोई बड़ा भवन दिखाई न दिया जिसमें ठीक से व्यवस्था हो सके। मकान ढूँढने के कार्य में हमें अहमदाबाद में सर्वानंद जी तथा गंगेश्वरानंद जी, जो कि प्रसिद्ध संन्यासी और प्रचारक हैं और जिन्हें कि सिंध के लोग गुरु मानते हैं, उन्होंने भी हमें काफ़ी सहयोग दिया। उन्होंने अपने एक संन्यासी शिष्य सिद्धानंद जी को भी हमारे साथ भेजा इस कार्य को करने के लिए। आज के लिए बस इतना ही। अगली कड़ी तक स्व उन्नति और सर्व उन्नति के मार्ग पर आगे बढ़ते रहें। ओम शांति।